आपसी रंचिश कहे या नशे की गर्मी रोहिणी सेक्टर 15 के जी ब्लॉग डीडिये मार्केट में 26 साल की युवा बॉलिबॉल प्लेयर रोहिट की चाकों से गोत कर हत्या कर दी गई रोहिट सोनी पल्स से रोहिणी में अपनी बुआ की घर मकर संक्रांती का उफार देने आया था बुआ की घर से निकलने के बाद रोहिट अपने एक दोस्त विवेग से मिला और दोनों ने शराप पी इसके बाद दोनों दोस्त रोहिणी में ही घूंते रहे विवेक इस घटना का जश्मदीद भी है और विवेक के मताबिक राद 11 बचे की करीब जब रोहिट की साथ वो रोहिणी सेक्टर 15 के डीडिये मार्केट आया तो मुकेश ठाकुर नाम का श्राक्स अपने कुछ साथियों के साथ वही मौजूद था मुकेश भी अपने साथियों के साथ शरापती रहा था रोहिट और मुकेश की आपस में गाली गलाच हुई जिसकी बाद मुकेश ने रोहिट पर चाकु से हमला कर दिया मुकिरिश के अन्य साथियों ने भी रोहित पर चाखुआ डंडे से बार किये जिससे उसकी मौत हो गई रोहित की साथी विवेग के बयान पर मामला दर्च हुआ है और पुलिस फिलाल विवेग से पूछताच कर रही है पुलिस ने अन्य लोगों को भी हिरासत में लिया है और उनसे भी पूछताच हो रही है रोहित की पिदा जो की एरफोस से रिटार होने की बाद वॉलिबॉल क की कोचिंग देते हैं इस घटना से बहत आहत है रोहित अपनी माबाग का इकलाता बेटा था यह लड़का हमारा पहला भी कई बार बूलता था वह कोई लड़का है सरनाटा है कोई और एक और करना मतलब से मुकेश लैरी है पुलेने से बड़ी दमगया मिल रही है मुझे म कुछ महीनों में उसे लगातार जान से मारने की धंकिया मिल रही थी रोरिक प्रॉपर्टी की गारोबार में लगा था और परिवार का कहना है कि उसकी कुछ भी रोधी लगातार उस पर इलाका छोड़ने के लिए दबाव भी बना रहे थे अत्या की असली वज़े तो पु प्रॉब